हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज मैं आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से यूजीसी द्वारा Public Notice जो आई है उसे शेयर करने जा रहा हूं। और ये नोटिस आई है extension of date of submission of thesis for terminal M.Phil PhD students, यानी कि ये PhD के और जो M.Phil कर रहे हैं वैसे स्टूडेंट्स के लिए ये यूजीसी के द्वारा डेट एक्सटेंशन की नोटिस आई है। और ये नोटिस इससे पहले भी आई थी, ऐसी ही नोटिस। आइए इसे मैं डिटेल में आपको बताता हूँ। ठीक है, तो यहाँ देखें कि the University Grant Commission has issued guidelines on examination and academic calendar for the universities in view of COVID-19 pandemic and subsequent lockdown on 29th April 2020, यानी 29 अप्रैल 2020 को यूजीसी ने इशू किया था एक गाइडलाइन जो क्या था, on examination and academic calendar. इस पे उन्होंने गाइडलाइन इशू किया था जिसपे उन्होंने बताया था कि as per these guidelines extension of six month was conveyed for M.Phil PhD students who were to submit their thesis or dissertation by 30th June 2020, यानी 30 जून 2020 तक जिनको अपना डिसर्टेशन या thesis सबमिट करना था जो नहीं कर पाए उनके लिए उन्होंने क्या किया था कि एक्सटेंड कर दिया था डेट। ठीक है, यानी कि छः महीने का एक्सटेंशन किया था, छः महीने का, यानी कि ये उन्होंने 29 अप्रैल को किया था। इसके बाद फिर ये दोबारा एक्सटेंशन हुआ है। तो यहाँ जनरल बात लिखी हुई है कि यही कोविड नाइन्टीन की वजह से और रिसर्च में, एक्सपेरिमेंट्स में, university के लेबोरेटरीज के काम में सभी को बहुत सारे प्रॉब्लम आए हैं, जिस वजह से ये डेट एक्सटेंड किया गया था पहली बार, और इस बार भी वही चीज़ है। In view of the above and in the large interest of the research scholar a further extension of six month. देखिए further extension हुआ है, यानी दोबारा एक्सटेंशन किया दिया गया है six month का for terminal M.Phil PhD students who were suppose to submit their thesis by thirty first December 2020, जिनको 31 दिसंबर 2020 तक अपनी thesis जमा करनी है या थी, उनके लिए है कि may be granted by the university, जिनको क्या होगा कि टिल टिल थर्टींथ जून 2021, यानी कि 30 जून 2021 तक उनको may be granted by the university, यानी कि हो सकता है आपको एक एप्लीकेशन देना पड़े। जिन लोगों को 31 दिसंबर 2020 तक अपना थेसिस जमा करना था या डिसर्टेशन जमा करना था, उनके लिए ये डेट एक्सटेंड कर दिया गया है छः महीना और, यानी 30 जून 2021 तक उनको समय दिया गया है कि अपने थेसिस को जमा कर सकते हैं। ठीक है, as mention above may also be granted for submitting evidence of publication and presentation in two conference. और यही छः महीना उनको जो PhD के दरमियान पेपर पब्लिकेशन का जो होता है, पेपर पब्लिकेशन तथा पेपर को प्रेजेंट करना दो कॉन्फ्रेंस में, उनका जो एविडेंस है इसके लिए भी उनको यानी छः महीना और दिया गया है कि आप शो कर सकते हैं इस six month में, यानी कि ये डेट कहाँ तक चला गया, 30 जून 2021 तक। However, the tenure of fellowship of M.Phil PhD will be the same, यानी कि जो टेन्यूर है, जो fellowship जो मिलता है उसका डेट यानी उसका समय नहीं बढ़ाया गया, वो सेम रहेगा, यानी कि वो पाँच साल का जो था वही रहेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं लाया गया है। और ये नोटिस आई थी थर्ड दिसंबर 2020 को, यानी ये कल आई थी ये नोटिस। आज मैंने आपको ये शेयर किया है, तो आपको अगर मेरी ये दी गई जानकारी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you very much.